तो सबसे पहला क्वेश्चन आपके पास यहाँ पर यह है <clears throat> कि Swastik save 20% of his income while he spend the remaining amount of food, rent, education and shopping. 50% of the income is spent on food while 12,800 is spent on rent, 32,000 on education and 7,200 on shopping. The amount spent on shopping is 11.25% of the total expenditure. How much amount he spent on food? मतलब एक स्वास्थ्य नाम का पर्सन है और वो काफ़ी अलग-अलग जगह पर मेरे भाई वो खर्च करता है, ठीक है। अगर हम इस स्वास्थ्य की बात करते हैं तो देखो पर्टिकुलरली ये उसका इनकम होता है और इस इनकम को मेरे भाई वो दो भागों में लेकर जाता है। एक तरफ यहाँ पर वो 80% जो है उसका खर्चा चला जाता है और एक तरफ यहाँ पर 20% जो है वो उसका सेविंग चला जाता है। ये हमारा एक्सपेंस में काउंट हो जाता है और ये हमारा सेविंग में काउंट हो जाता है। तो यहाँ पर क्या बोला गया, तो बोला गया यहाँ पर कि स्वास्तिक अपने आय का 20% जो है वो बचत करता है और बाकी जो है वो खर्चा कर देता है। खर्च में मेरे भाई किस किस चीज़ पे करता है, तो यहाँ पर भोजन पे, किराया पे, शिक्षा पे और खरीदारी पे। यानी अगर बात करें यहाँ पर तो spend the remaining amount on food, rent, education and shopping. यहाँ फूड हो गया, रेंट हो गया, एजुकेशन हो गया और हमारा शॉपिंग हो गया, ठीक है। यही मेरे भाई यहाँ पर बातें कही गई है। अब किस पे किस तरीके से बोला गया है, तो 50% of the income is spend on food. अगर हम बात करते हैं यहाँ पर तो जो भी हमारा इनकम है तो उसका 15% जो है यहाँ पे, 15% किसका, तो 15% मेरे भाई इनकम का उसने यहाँ पर खाने में खर्चा किया हुआ है, ठीक है। फिर यहाँ पर बोला गया यहाँ पर कि 12,800 उसने रेंट पर खर्च किया, 12,800 खर्च किया है, 32,000 उसने एजुकेशन पर खर्च किया है और 7200 उसने शॉपिंग पर किया है, ठीक है। बारह हज़ार, बत्तीस हज़ार और यहाँ पर जो है बारह हज़ार आठ सौ, बत्तीस हज़ार और यहाँ बहत्तर सौ। बोला गया the amount spend on shopping is 11.25% of the total expenditure. ये जो शॉपिंग पर जो भी पैसा इसने खर्च किया है ना, तो पूरे के पूरे एक्सपेंडिचर का 11.25% है, यानी ये कितना है तो 11.25% है और ये मेरे भाई किसका है तो एक्सपेंडिचर का है, ठीक है। तो बोला गया यहाँ पर कि फूड में जो है हमारा कितना होगा ये हमें बता दो। अब मैं आपको एक छोटी सी बात बताता हूँ, बच्चों को लगेगा क्या कि ये पूरे सवाल को हमें सॉल्व करना है, हमें सेविंग को कंसिडर करना है, हमें ये बत्तीस हज़ार रुपये को लेने हैं, बहत्तर हज़ार, बहत्तर सौ रुपये को लेने हैं, बारह हज़ार आठ सौ रुपये को लेने हैं। ऐसा नहीं है। जब आप सवालों को इस माध्यम से आप समझते हैं, जब आप इस तरीके से बनाते हैं, आप उसके एक एक नस को टटोलते हैं, तो उसके बाद आपके सवाल जो हैं वो काफ़ी आसान बनने शुरू हो जाते हैं। मैं हमेशा कहता हूँ अरिथमेटिक में कि आप लोग ये देखा करो कि आपको दिया क्या है और आपको पता क्या करना है, और जब आपको ये पता हो जाता है तो उसके बाद आपके लिए सवाल बनाना बहुत आसान हो जाता है। आप यहाँ पर सही मायने में देखिए, तो यहाँ पर शॉपिंग पे वो कितना खर्चा कर रहा है उसकी वैल्यू मेरे भाई दी गई है। बोला गया यहाँ पर इतना is spend on food, इतने रुपए जो है वो यहाँ पे रेंट पे देता है, इतने रुपए जो है वो एजुकेशन पे देता है और इतने रुपए वो शॉपिंग पे खर्च करता है। तो यदि हम यहाँ शॉपिंग की बात करें तो शॉपिंग वो कितना कर रहा है, तो बहत्तर सौ रुपये की शॉपिंग कर रहा है। और ये बहत्तर सौ रुपये क्या है, ये जो शॉपिंग है ये क्या है, पूरे एक्सपेंडिचर का इतना परसेंट, यानी अगर हम बात करें तो ये हमारा है 11.25%, यानी पूरे एक्सपेंडिचर का कितना है तो इतना परसेंट है। यानी ये जो वैल्यू दी गई है पूरे एक्सपेंडिचर का, पूरे खर्चे का 11.25% मान है। यदि मैं इसको 100 से गुना कर दूं तो मेरा क्या निकल के चला आएगा, तो मेरा पूरा का पूरा एक्सपेंडिचर निकल के चला आएगा। आप ऐसे समझ लीजिए कि ये जो वैल्यू है हमारी, ये वैल्यू मानो एक्सपेंडिचर का 10% है, तो एक्सपेंडिचर का 10% है तो 100 से गुना करेंगे तो एक्सपेंडिचर का 100% निकल जाएगा। उसी तरीके से ये इतने परसेंट का मान था तो इससे गुना किया तो मेरा पूरा का पूरा एक्सपेंडिचर निकल के आ गया। अब यहाँ पर मेरा टोटल एक्सपेंडिचर निकल कर आ चुका है, ठीक है। मैं एक्सपेंस करता कितना हूँ, मैं खर्च कितना करता हूँ, मुझे यहाँ पर यह बताओ। तो बोलोगे सर आप अपनी सैलरी का 80% हिस्सा खर्च करते हैं और 20% आप सेव कर लेते हैं। 80% हिस्सा खर्च करते हैं और 20% हम इसे सेव कर लेते हैं। तो यानी ये पूरा का पूरा मेरा एक्सपेंडिचर है और ये क्या है मेरे भाई, तो मेरे सैलरी का 80% है। क्या है, तो 80% है। यदि मैं इसे 100 से गुना कर दूंगा तो मेरा पूरा का पूरा क्या निकल के चला आएगा, तो इनकम निकल के चला आएगा। कि सर ये जो भी है ये मेरा पूरा का पूरा क्या है, तो ये पूरा पूरा मेरा खर्चा है। और अगर इस खर्चे को मेरे भाई 80% का मान है, 100 से गुना करूंगा तो मेरा क्या निकल के चला आएगा, इनकम निकल के चला आएगा। अब अगर हम बात करते हैं तो अब मेरे पास मेरा पूरा का पूरा इनकम आ चुका है। और अगर हम बात करें तो क्वेश्चन में बोला गया फूड पर वो व्यक्ति कितना खर्च कर रहा है, मनी स्पेंड ऑन फूड, यहाँ पे कि फूड पे उसका खर्चा कितना है, तो फूड पर खर्चा कितना है, तो इनकम का 15% कितना है मेरे भाई यहाँ पर, तो इनकम का 15% यहाँ पे। तो हम बोलेंगे सर ये हमारा इनकम है, तो इस इनकम का 15% जो है वो हमें निकालना है। आप ऐसे कह सकते हैं। या फिर अगर आप एक शॉर्टकट अपनाना चाहें तो यहाँ के बाद आप एक और लाइन अपना सकते हैं, और वो पता आप क्या कह सकते हैं, आप ये कह सकते हैं कि देखो ये जो पैसा था इतने परसेंट का मान था, इसको हमने 100 से गुना कर दिया तो पूरा का पूरा एक्सपेंडिचर निकल गया। जो मेरा एक्सपेंडिचर है, जो ये मेरा पूरा का पूरा खर्चा है, ये पूरे इनकम का 80% है। ये पूरे इनकम का कितना है, तो पूरे इनकम का 80% है, और मुझे जो निकालना है वो पूरे इनकम का 15% निकालना है, तो मैं इसको 15 से गुना कर दूंगा तो मेरे लिए काम मेरे भाई और आसान हो जाएगा। कि सर ये जो है ना ये खर्चा है और ये 80% ऑफ इनकम है और मुझे 15% ऑफ इनकम निकालना है, ऑफ इनकम ऑफ इनकम कट जाएगा और हमारा इतना मान आएगा। यानी अगर अल्टीमेट इस पूरे से सवाल में मेरे भाई अगर कुछ करना था तो मात्र आपको इतना सा इक्वेशन बनाना था और ये इक्वेशन आप बनाते और आपका आंसर निकल के चला आता। सिर्फ इतना सा सवाल आपको सॉल्व करना था, ठीक है। अब आप इसको सॉल्व करिए मेरे भाई और देखिए यहाँ पर आंसर कितना आएगा। आप दशमलव से मेरे भाई हटाएंगे तो आपका पूरा का पूरा यहाँ सौ चला जाएगा, ठीक है। अगर आप देखते हैं तो यहाँ पर 25 से काटे तो चार बार में और 25 से काटे तो पाँच बार में, यहाँ 25 से काटे तो मेरे भाई चार बार में, चार से काटा आपने तो 20 बार में, 20 से आप काटेंगे तो मेरे भाई पाँच बार में। अगर आप देखेंगे तो नौ से मेरे भाई आपका पाँच बार में जाएगा और नौ से आपका जाएगा आठ सौ बार में। पाँच से यदि आप काटते हैं तो कितनी बार में जाएगा आपका तीन बार में। पंद्रह इंटू आठ हमारा एक सौ बीस हो जाएगा और मेरे भाई दो ज़ीरो लगा देंगे, बारह हज़ार option number B for Baahubali correct answer आएगा। तो बहुत ही प्यारा एक सवाल था जिसको इस तरीके से आप कर सकते थे, समझते कि अस्सी परसेंट हिस्सा हमारा खर्च हुआ था, बीस परसेंट हमारा सेव हुआ था। उस अस्सी परसेंट में यहाँ पर इसकी वैल्यू दी गई थी, यानी ये जो वैल्यू था तो ये वैल्यू हमारा कितने का मान था, eleven point two five percent of expenditure. सौ से गुना कर दिया तो पूरा एक्सपेंडिचर निकल गया। पूरा एक्सपेंडिचर इनकम का अस्सी परसेंट है और मुझे इनकम का पंद्रह परसेंट निकालना है, इसलिए अस्सी से भाग करके हमने किससे गुना किया, पंद्रह से, और हमारा आंसर निकल के चला आया। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा, अगर आपको मेरा पढ़ाया अच्छा लगा, अगर आपको कुछ भी वैल्यू सीखने को मिला है तो अपना प्यार भरा कमेंट जो है मेरे भाई ज़रूर देना, वीडियो को लाइक करके अपना सपोर्ट जताना और सब्सक्राइब ज़रूर करना, ठीक है। बाकी अगर किसी को मेरे भाई किसी भी प्रकार की हमारी कोई भी बैच चाहिए होगी तो आरजी विक्रमजीत एप्लीकेशन डाउनलोड करना, वहाँ से आप हमारे किसी भी बैच में एनरोल कर सकते हो। या फिर अगर हमारे मेरे किसी भी बैच की इंक्वायरी करनी होगी आपको तो ये हमारा इंक्वायरी नंबर है, इस पर आप कॉल करके संपर्क कर सकते हो। टिल then आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू।